26 जनवरी को शहर कांग्रेस कार्यालय गांधी भवन पर ध्वजारोहण के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री कमलनाथ भी आने वाले थे और इस आयोजन के लिए बड़ी संख्या में कांग्रेस जन यशवंत रोड स्थित कांग्रेस कार्यालय के बाहर पहुँचे थे। यह आयोजन उस समय चर्चा का विषय बन गया जब एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें कांग्रेस नेता चंदू कुंजीर एवं देवेंद्र यादव आपस में एक दूसरे से लड़ते हुए दिखाई दिए। हालाँकि मामले ने तब तुल पकड़ा जब दोनों पक्ष एक दूसरे के खिलाफ रिपोर्ट लिखाने के लिए पंढरीनाथ थाने पहुँचे। तब पुलिस ने देवेंद्र यादव की रिपोर्ट पर प्रदेश कांग्रेस सचिव चंदू कुंजीर के खिलाफ तो प्रकरण दर्ज कर लिया, किंतु कुंजीर की रिपोर्ट नहीं लिखी। इस मामले में क्षत्रिय मराठा समाज जन रीगल तिराहा स्थित पुलिस उप महानिरीक्षक कार्यालय पर पहुँचे और वहाँ पर उन्होंने डीआईजी रुचिवर्धन मिश्र को देवेंद्र यादव के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए निवेदन किया। तब डीआईजी ने कहा कि इस मामले को एसपी पश्चिम देखेंगे। आज रीगल तिराहा पहुँचे मराठा समाज जनों ने कहा कि कांग्रेस नेता चंदू कुंजीर क्षत्रिय मराठा समाज के भी नेता हैं और वे अपने कुछ समाज जनों के साथ आयोजन में मुख्यमंत्री से मिलने एवं उन्हें शिवाजी महाराज की तस्वीर भेंट करने के लिए पहुँचे थे, किंतु देवेंद्र यादव ने दादागिरी दिखाते हुए उनके साथ धक्का मुक्की की, जिससे शिवाजी की तस्वीर टूट गई, जिसके बाद इस घटना की परिणति सबके सामने आई। मराठा समाजजनों ने कहा कि तस्वीर टूटने से नाराज चंदू कुंजीर ने हाथ उठाया, जबकि देवेंद्र यादव कांग्रेस के हर आयोजन में किसी न किसी से लड़ते भिड़ते रहते हैं। पूर्व में भी उन्होंने कांग्रेस कार्यालय में अशोक नालिया और दीपक मलोरिया के साथ बदसलूकी की थी। वहीं शहर कांग्रेस अध्यक्ष प्रमोद टंडन के जन्मदिन पर भी गर्मी गर्मी हुई थी। इन घटनाओं के वीडियो भी वायरल हुए थे और यह लगातार तीसरी घटना है जिसमें देवेंद्र यादव विवाद कर रहे हैं। क्षत्रिय मराठा समाजजनों ने कहा कि यदि मामले में एक तरफा कार्रवाई हुई तो समाज आंदोलन करेगा।
हमारे प्रदेश अध्यक्ष जो क्षत्रिय मराठा समाज के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत कुंजीर जी और जो कि प्रदेश महासचिव कांग्रेस के प्रदेश महासचिव भी हैं, उनके साथ कल कांग्रेस कार्यालय पर बहुत अभद्र व्यवहार किया गया श्री देवेंद्र यादव जी के द्वारा। हम लोग को निमंत्रण था वहाँ पर और हम लोग ज्ञापन देने गए थे कमलनाथ जी को, जो कि क्षत्रिय मराठा समाज के जो हमारे देवत्व हैं पूरे मराठा समाज के छत्रपति शिवाजी महाराज, इनकी तस्वीर को हम लेकर गए थे सीएम साहब के पास, जबकि उनको अधिकार नहीं था देवेंद्र जी को कि वो इनको रोके दादा को।
मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ जी से मिलने गए थे।
जी।
आ, हमारा छत्तीस मराठा निर्माण सेना के जो चंद्रकांत कुंजीर जी हैं प्रदेश अध्यक्ष हैं और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव भी है।
जी।
कमलनाथ जी से हम हमारी समाज को लेकर मिलने गए थे। दूसरा और तानाजी movie का जो टैक्स फ्री करने का वो भी बात करनी थी हमारे को।
जी।
और जब हम मिलने गए तो हमें देवेंद्र सिंह ने हमको रोका चंद्रकांत कुंजीर जी को और धक्का धुक्की में शिवाजी महाराज की तस्वीर गिर के फूट गई।
जी। जी।
तो उस वक्त चंदू भैया ने कहा उनसे कि भैया ज़रा देख के तो काम कर, ये गिर गिर चुकी है हमारी तस्वीर, हमारे शिवाजी महाराज हमारे कुल देवता है।
हाँ हाँ।
तो उस वक्त उनने हमसे, उनसे अभद्र व्यवहार किया और उनको धक्का दिया धक्का दिया और हाथ भी उठाया। उस वक्त फिर चंद्रकांत जी से विवाद बढ़ चुका, बढ़ गया।
अच्छा वो तस्वीर आप दिखा सकते हैं जो आपके पास?
हाँ, ये तस्वीर ये तस्वीर ये है, शिवाजी महाराज की तस्वीर है और उस वक्त मैं खुद वहाँ मौजूद था।
घटनाक्रम हुआ था पूरा हम्म।
हम लोग दूर थे लेकिन आवाज़ आई कि झगड़ा हो गया है चंदू भैया का। पास जाके देखा तो वहाँ के लोगों ने बताया, साथ में दीपक भाई थे वहीं पे चंदू भैया के साथ उपस्थित।
जी। हम्म। जी। हाँ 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 हाँ।
तो वहाँ पे घटना इस प्रकार हुई कि हम लोग सीएम साहब को ये तस्वीर मराठा समाज की तरफ से देने जा रहे थे।
जी जी।
तो देवेंद्र सिंह यादव ने बोला ये समाज की राजनीति ये नौटंकी यहाँ नहीं चलेगी, है ना।
अच्छा।
इस पे चंदू भैया ने आपत्ति लगाई कि आप कौन हो रोकने वाले।
हम्म हम्म।
इस पर बातचीत हुई, देवेंद्र सिंह यादव ने अभद्र व्यवहार करा, गालियाँ बकी। चंदू भैया ने बोला गालियाँ मत बके। उसके बाद उनने धक्का दे के तस्वीर गिरा दी। तस्वीर गिरी, उसके बाद भी अगर वो नहीं माने, बोले नौटंकी यहाँ से हटाओ।